हेलो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो मैं आप सबको हैप्पी न्यू ईयर विश करना चाहूँगी। ये नया साल आप सबके लिए बहुत शुभ रहे, बहुत मंगलमय रहे, आप खूब पढ़ें लिखें और आगे बढ़ें। स्वागत है आपका एक और नए लेक्चर में। हम क्या कर रहे हैं आजकल, हम कर रहे हैं PRACTICE PAPER का सॉल्यूशन class 10th के लिए, ठीक है। और इसके बच्चे हमने तीन सेक्शन कर लिए हैं। अब हम चलते हैं सेक्शन नंबर डी पर। इसमें फाइव मार्क्स के फोर क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, पाँच पाँच नंबर के चार प्रश्न मिलेंगे, जिनमें दो प्रश्नों में आपको इंटरनल चॉइस भी मिलेगी। तो कुल मिलाकर अब हम छः क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करने जा रहे हैं। आ, तो ये देखिए यहाँ पर आ जाते हैं हम पहले क्वेश्चन पर, जो कि है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। थोड़ा सा और जूम करते हैं और यहाँ से अब हम अपना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, और अगर मेरे lectures आपको हेल्पफुल लग रहे हैं, समझ आ रहे हैं, तो एक छोटा सा काम आप भी करें। नए साल में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर नहीं किया है तो वो कर दें, ताकि टीचर को भी मोटिवेशन मिले। क्लियर? चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की स्टेटमेंट। बाइलिंगुअल है, दोनों लैंग्वेज में मैं कोशिश करूंगी समझाने की आपको। एक रेलगाड़ी एक समान गति से, यानी उसकी जो स्पीड है वो चेंज नहीं हो रही है, चार सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करती है, ठीक है। और train travels a distance of four eighty kilometre at a uniform speed. यदि गति आठ किलोमीटर प्रति घंटा कम होती, यानी जो पहले स्पीड से चल रही थी उससे अगर स्पीड को आठ किलोमीटर प्रति घंटा कम कर दें तो वही दूरी, समान दूरी तय करने में तीन घंटे अधिक लगते। भाई कम स्पीड से चलेगी गाड़ी तो ज़्यादा टाइम में पहुंचेगी। If the speed had been eight kilometer per hour less, then it would have taken three hours more to cover the same distance. भाई डिस्टेंस चार सौ अस्सी किलोमीटर ही है, अगर पहली स्पीड लें तो उसमें जो टाइम लग रहा है बाद वाली स्पीड में उससे तीन घंटे ज़्यादा लग रहे हैं। रेलगाड़ी की गति ज्ञात कीजिए, find the speed of the train. तो बहुत ही आ, आ, मतलब आसान ही बोलती हूँ मैं सभी क्वेश्चंस को, क्योंकि थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो जाए तो कोई भी क्वेश्चन आपके लिए बेटा मुश्किल नहीं है। तो आप लिखोगे माना रेलगाड़ी की गति, थोड़ा सा और इसको साइड में कर दूंगी मैं, और अब लिखेंगे माना रेलगाड़ी की गति, let the speed of the train, let the speed of the train कितनी है, एक्स किलोमीटर पर आवर हमारी गाड़ी की स्पीड है। जो टाइम, जो डिस्टेंस है यानी कि जो दूरी है, दूरी को आप लिखोगे डी यानी डिस्टेंस, वो कितना है फोर एट्टी किलोमीटर है। तो जो टाइम होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड यानी दूरी बटे चाल। तो दूरी फोर एट्टी है, स्पीड अपनी एक्स है। तो ये तो पहला टाइम उसको लगा। अब ये कहता है कि यदि गाड़ी की स्पीड आठ किलोमीटर प्रति घंटा कम होती, यानी पहले से आठ, तो रेलगाड़ी की नई गति, ठीक है, रेलगाड़ी की नई गति कह लो, नई चाल कह लो, new speed of the train कह लो, तो वो हो जाएगी एक्स। देखो एक्स स्पीड थी शुरू में, आठ किलोमीटर कम हो गई तो x minus eight kilometre per hour. Distance अपनी वही है फोर हंड्रेड एट्टी यानी चार सौ अस्सी किलोमीटर, तो जो टाइम लगेगा अब वो फिर से वही डिस्टेंस बाय स्पीड यानी 480 बटे एक्स माइनस आठ, four eighty by x minus eight. अब सुनना, यहाँ स्पीड कम हो गई है तो टाइम ज़्यादा लगेगा, ठीक है। ये वाला टाइम कम था यानी टी टू टी वन से बड़ा है, टी टू टी वन से बड़ा है, और उसको कितना टाइम ज़्यादा लग रहा है, थ्री आवर्स, तीन घंटे ज़्यादा लग रहे हैं। तो इन दोनों में डिफरेंस कितना हो जाएगा, तीन घंटे का हो जाएगा। तो अब यहाँ से हमें कोई आ, उसकी ज़रूरत नहीं है स्टेटमेंट की। तो यहाँ हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हिंदी में लिखेंगे प्रश्न अनुसार। क्या लिखोगे, T two minus T one, कितना आवर का डिफरेंस है, थ्री आवर्स का। तो टी टू हो गया चार सौ अस्सी बटे एक्स माइनस आठ, टी वन हो गया four eighty by x is equal to three. और अब आपका असली काम है इस इक्वेशन को सॉल्व करना। उसके बाद आपकी जो x की वैल्यू आएगी वो आपकी ट्रेन की स्पीड हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं x माइनस आठ को और x को एलसीएम ले लेती हूँ। X माइनस एट से x माइनस एट कैंसिल, चार सौ अस्सी गुणा x, और x से x कैंसिल तो चार सौ अस्सी फोर एट्टी बाहर रह जाएगा into x minus eight is equal to three. इसको तो इधर ले जाओ और इस ऊपर वाले को भी साथ के साथ सॉल्व करो। तो ये बन गया चार सौ अस्सी एक्स माइनस चार सौ अस्सी को x से करोगे तो चार सौ अस्सी एक्स और माइनस माइनस प्लस, इसको आठ से करोगे तो जीरो, आठ आठ चौंसठ, छः आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस, ठीक है, is equal to three x into x minus eight. ये टर्म इधर चली गई, इससे तो ये कैंसिल हो गया, ध्यान देना है, और ये बन गया थ्री एट फोर जीरो। इसको अंदर ले जाओ तीन, बल्कि ऐसा करो आ, अंदर ले जाने से पहले ये जो तीन है ना, ये जो टर्म है ये तीन से डिवाइड हो जाएगी। कैसे पता लगा मुझे, आठ और तीन ग्यारह और चार पंद्रह, इनका सम तीन से डिवाइड हो रहा है तो ये भी तीन से डिवाइड हो जाएगा। तो अब क्या करो, थ्री को यहाँ से हटाकर इधर ले आओ, अगले स्टेप में करना। तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन आठ चौबीस। तो लेफ्ट में तो बच्चे मेरा बच गया बारह सौ अस्सी और राइट में मेरा बच गया x square minus eight x. तीनों को इकट्ठा कर लो, ठीक है। तो ये बनेगा x square minus eight x और बारह सौ अस्सी को मैं राइट में ले गई इज इक्वल टू जीरो. इस इक्वेशन को अब मैं यहाँ लिख देती हूँ और फिर हम इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये बन गई एक्स स्क्वेयर माइनस, एक बार देख लेते हैं, eight x minus twelve eighty, x square minus eight x minus बारह सौ अस्सी बराबर है जीरो। और अब आपने इसको सॉल्व करना है। आप चाहो विविक्तर से सॉल्व कर सकते हो, आप चाहो तो इसके फैक्टर कर सकते हो। फैक्टर करने के लिए हमें ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर आठ आ जाए और गुणा करने पर बारह सौ अस्सी आ जाए। अब इसके लिए मैंने बता रखा है बच्चों को कि बारह सौ अस्सी के फैक्टर कर लो, बारह सौ अस्सी को भी छोड़ दो, आप एक इसके एक सौ अट्ठाईस के भी कर सकते हो। तो दो छिक्के बारह, दो चौके आठ, बहुत लंबे जाएंगे ये फैक्टर। आ, तो वैसे मैं आपको बता दूं कि बत्तीस और चालीस है ना, बत्तीस और चालीस बनेगा हमारा, अस्सी आ जाएगा, फिर ये अपना चालीस आ जाएगा, फिर बीस आ जाएगा, फिर दस आ जाएगा और पाँच आ जाएगा और पाँच एकम पाँच।
अब इसमें लेंगे टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, टू जा थर्टी टू, बत्तीस तो ये हो जाएगा, और दो दूनी चार दूनी आठ पंजे चालीस, तो बत्तीस और चालीस, चालीस में से बत्तीस को घटाओगे तो आठ आएगा और दोनों की प्रोडक्ट बारह सौ अस्सी। तो ये जो फैक्टर आपके बनने वाले हैं वो बनेंगे माइनस का चालीस एक्स जमा का बत्तीस एक्स घटा का बारह सौ अस्सी बराबर है जीरो आ जाएगा। इन दोनों में से x कॉमन ले लो तो x माइनस चालीस, इन दोनों में से बत्तीस कॉमन ले लो तो बत्तीस कॉमन लोगे तो x, और भैया बारह सौ अस्सी को जब हम थर्टी टू से डिवाइड करेंगे तो थर्टी टू फोर जा वन ट्वेंटी एट और ऊपर जीरो चला जाएगा, तो ये आ जाएगा। इनकी क्या पहचान होती है, ये दोनों ब्रैकेट सेम होती हैं। तो x minus forty into x plus thirty two is equal to zero. आ, ये सारा ना आपका राइट साइड वाला जो है ये सारा रफ वर्क चल रहा है। क्लियर है, समझ में आ रही बात? तो जब हम इसको या तो x माइनस फोर्टी को जीरो करेंगे या x प्लस थर्टी टू को, तो या तो भाई x की वैल्यू फोर्टी आएगी या x की वैल्यू माइनस का थर्टी टू। तो ये वैल्यू आ गई अपनी फोर्टी, नेगेटिव आ नहीं सकती क्योंकि ये हमारी ट्रेन की स्पीड है जो कि नेगेटिव नहीं होती है। तो जो ट्रेन की स्पीड है वो कितनी हो जाएगी, फोर्टी किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। ठीक है, मुश्किल नहीं है, सॉल्यूशन थोड़ा सा यहाँ फैक्टर बनाने में आपको दिक्कत हो सकती थी, तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन एक सिंगल फ्रेम में मैंने दे दिया। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखें। और मैंने टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर भी आपके ग्रुप बनाए हुए हैं, उन ग्रुप्स को आप ज्वाइन करके भी अपने डाउट्स मुझसे शेयर कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ें। इसी में एक इंटरनल चॉइस है, अब उसको करेंगे। तो मैं स्क्रीन को क्लियर कर देती हूँ और थोड़ा सा इसको अपना जूम कर लेते हैं और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की इंटरनल चॉइस पर। देखो जरा, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल तीन सौ छह है, पूर्णांक ज्ञात करो। The product of two consecutive positive integers is three hundred six, find the integers. दो इंटीजर हैं, दो पूर्णांक है, क्रमागत हैं, कंसेक्यूटिव है। क्रमागत का मतलब है कि अगर एक पाँच है तो अगला छः है, यानी अगर एक x है तो दूसरा x प्लस वन है, दोनों पॉजिटिव है और उनकी प्रोडक्ट थ्री हंड्रेड सिक्स है। तो कैसे करेंगे, हम मान लेंगे, माना पहला पूर्णांक x और दूसरा x plus one. Let first positive integer is x, second is x plus one. According to question दोनों की जो प्रोडक्ट है यानी x और x प्लस वन की जो प्रोडक्ट है वो थ्री हंड्रेड सिक्स है। अब हमने इसको जस्ट सॉल्व करना है, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन पर ही बेस्ड है, चैप्टर नंबर फोर से आ रहा है, ये चैप्टर नंबर फोर से आ रहा है। ठीक है, समझ आ रहा है। तो ये बन गया x square plus x is equal to three hundred six, three hundred six को लेफ्ट में ले आओ, minus three hundred six is equal to zero. अब फैक्टराइजेशन करने के लिए मल्टीप्लाई करें तो थ्री हंड्रेड सिक्स आए और ऐड या सब्ट्रैक्ट करें तो केवल एक आए। तो फिर से वही तरीका बचता है, थ्री हंड्रेड सिक्स के फैक्टर्स कर लो, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, थ्री पे जाएगा थ्री फाइव जा थ्री वन जा, थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा, और ये आ गया सेवनटीन वन जा सेवनटीन। अब देखो एक बार टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, इन तीनों की प्रोडक्ट आएगी एटीन। देखो कैसे करते हैं, थ्री हंड्रेड सिक्स के ये फैक्टर्स हो गए, तो इनकी प्रोडक्ट तो अपना थ्री हंड्रेड सिक्स आ गई। अब इनको अरेंज करना है, अगर मैं दो और तीन को अरेंज करती हूँ तो ये छः बनेगा और ये इक्यावन, छः और इक्यावन का डिफरेंस या एडिशन कभी भी वन नहीं आता, तो ये मैं गलत अरेंज कर रही हूँ इन फैक्टर्स को। इन फैक्टर्स में अगर मैं पहले तीन को अरेंज करूँ तो मेरी प्रोडक्ट एटीन आती है और बाद वाला सेवनटीन, अठारह में से सत्रह गए तो एक आता है, अठारह और सत्रह की जो प्रोडक्ट है वो थ्री हंड्रेड सिक्स आ जाती है, तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वेयर। और यहाँ एक्स ना लिख कर मैं लिखूंगी eighteen x minus seventeen x, क्योंकि एटीन में से सेवनटीन माइनस करोगे तो वन आएगा। ये सारा रफ वर्क है। और minus three hundred six is equal to zero. जिन बच्चों को फैक्टर बनाने में दिक्कत है वो अपना डिस्क्रिमिनेंट का मेथड यूज करो भाई, डिस्क्रिमिनेंट का, विविक्तर का, और उससे करो, ठीक है। अब इन दोनों को ले लो, पहले दोनों को, तो इसमें से x कॉमन लोगे तो x प्लस एटीन आ गया, और आखिरी दोनों में से माइनस का सत्रह कॉमन ले लो तो यहाँ तो x बचा, एक माइनस बाहर है एक अंदर है, दोनों प्लस हो जाएंगे और अट्ठारह इज इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों को अरेंज कर लो तो x जमा अट्ठारह और यहाँ पे x बच गया और यहाँ पे माइनस का सेवनटीन इज इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से आपकी x की दो वैल्यूज़ आएंगी, एक तो माइनस एटीन आएगी और एक सेवनटीन। अब हमें स्टार्टिंग में बोल दिया कि भैया पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो इस वैल्यू को हम रिजेक्ट कर देंगे, x की वैल्यू सेवनटीन आ जाएगी। तो जो पहला नंबर है, जो फर्स्ट नंबर है वो सेवनटीन हो जाएगा और जो दूसरा नंबर है वो अट्ठारह हो जाएगा और इनकी प्रोडक्ट थ्री हंड्रेड सिक्स आ जाएगी। लास्ट में मैं बार बार बोलती हूँ, आंसर की समरी करके ज़रूर आपने लिख कर आना है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा क्वेश्चन मैंने एक फ्रेम में डाल दिया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है वो आपकी theorems है थेल्स की। एक बार मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ और ये भी मैं बता दूँ कि ये samplepaper में भी था। मैंने samplepaper का पूरा सॉल्यूशन अपलोड किया हुआ है मेरे चैनल पर और samplepaper में भी ये theorems आपकी एज इट इज आई हुई थी। तो अब हम इस पर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। जिस बच्चे को पूरी डिटेल देखनी है वो samplepaper के सॉल्यूशन में से भी देख सकता है, क्योंकि वहाँ मैंने इस theorems पर शायद पंद्रह बीस मिनट लगाए हुए हैं, ठीक है। पढ़ते हैं क्या कह रहा है ये स्टेटमेंट में। सिद्ध कीजिए कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समानांतर एक रेखा खींची जाए तो वह अन्य दो भुजाएं तो अन्य दो भुजाएं समान अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। Prove that if a line is drawn parallel to one side of a triangle, कि भैया अगर ये एक ट्रायंगल है और इसकी एक साइड के पैरेलल एक लाइन खींचे तो ये जो इन दोनों को जिस रेशो में डिवाइड कर रही है, यानी ये वाली साइड बाई ये वाली साइड और ये वाली साइड बाई ये वाली साइड इक्वल होंगी, ये हमने प्रूव करना है। The other two sides are divided in the same ratio. Clear है? ये थेल्स theorems है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी theorems है, आधारभूत आनुपातिकता प्रमेय है चैप्टर नंबर सिक्स से। तो इसका प्रूफ अब मैं आपको कराने जा रही हूँ। पहले भी मैं बता चुकी हूँ, samplepaper में मैंने इसका पूरा प्रूफ कराया है। तो जल्दी जल्दी हम करेंगे। आ, ये आपको डायग्राम इधर बना लेते हैं, अच्छा सा बनाएंगे डायग्राम बड़ा सारा, थोड़ा कंफ्यूजन ना हो इसमें। तो ए बी सी एक ट्रायंगल है, दिया है मैं मैं बता रही हूँ। त्रिभुज ए बी सी में बी सी के पैरेलल एक लाइन एल खींची गई है। मैं जो बोल रही हूँ मेरी बात फिर सुन लो, samplepaper में ये सेम क्वेश्चन आया है, मैंने आपका सॉल्यूशन करवाया है, तो दिया है, सिद्ध करना है, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब आप वहीं से देख लेना, लिख लेना, मैं लिंक भी दे दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। तो ए बी सी अगर एक ट्रायंगल है तो उसकी बी सी साइड के पैरेलल, थोड़ा सा टेढ़ा जा रहा है, तो बी सी साइड के पैरेलल हमने एक लाइन एल ड्रॉ की। आप क्या लिखोगे, त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में बी सी समानांतर है एल के, जो कि त्रिभुज ए बी सी की अन्य दो भुजाओं को यहाँ डी पर और ई पर काटती है। क्लियर है, समझ में आ रही मेरी बात? सिद्ध क्या करना है, सिद्ध ये करना है कि ये जो दो साइड्स बच गई हैं, ये बाई ये और ये बाई ये का रेशो, यानी कि A D by D B और ए ई बाई ई सी का रेशो सेम है। क्लियर है? ए डी यानी ऊपर वाला, ज़्यादा फिर ना होच-पोच हो जाता है इस पे, और ये नीचे वाला, और इसका और इसका रेशो हमने सेम शो करना है। इसके लिए हमें कुछ कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी, और वो कंस्ट्रक्शन क्या होगी कि डी से सामने वाली साइड पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो डी एम, और ई से उसके सामने वाली साइड पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो ई एन। क्लियर है? उसके अलावा बी को ई से मिला दो और सी को डी से मिलाया। ये सारी बातें आप लिखोगे कि D M perpendicular A C व E N perpendicular A B डालो, डी को सी से व बी को ई से मिलाया। क्लियर हो गई बात यहाँ तक? अब आ जाओ इसके प्रमाण पे, कैसे हम इस बात को प्रूव करेंगे। बहुत आसान है। देखो मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए A D by D B, ध्यान देना। तो ए डी ये रहा और डी बी ये रहा, क्लियर है। ए डी ऊपर है, डी बी नीचे है। मैं ऐसे दो ट्रायंगल्स उठाऊंगी जिनमें ए डी और डी बी आ रहे हैं। अब ए डी के लिए तो मैं ये ऊपर वाला ब्लू ट्रायंगल उठाऊंगी, आप इसको देख लो, फिर मैं इसको यहाँ से इरेज कर रही हूँ ए डी ई, ठीक है। तो हम लेंगे क्षेत्रफल त्रिभुज ए डी ई, Clear? Area of triangle A D E, English medium में भी कोई खास प्रॉब्लम नहीं है, आप लिखेंगे बी सी पैरेलल एल, ये हमने प्रूव करना है। Draw perpendicular, join B to E and D to C. Clear हो रहा है, मेरी बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ती हूँ अब मैं, तो हम क्या लेंगे, area of triangle A D E, और मुझे चाहिए था नीचे डी बी, तो डी बी के लिए मुझे ये वाला ट्रायंगल लेना है जिसमें डी बी आ रहा है, तो मैं ये ब्लू कलर से यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ, इसको नहीं मैं इरेज करूँगी, तो मैं लूँगी ट्रायंगल बी डी ई का क्षेत्रफल। अब किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, किसी भी ट्रायंगल का एरिया होता है one by two base into height. Clear है? तो पहले आप लो ऊपर वाला ट्रायंगल, ऊपर वाले ट्रायंगल में मैं बेस लूँगी किसको, ए डी को, ठीक है। बेस देखो मेरी बात को एक बार ध्यान से समझ लेना, अगर ये ट्रायंगल है, इसको बेस ले रहे हो तो आप हाइट इसको लोगे परपेंडिकुलर, ठीक है। अब मैं इसको सेकंड कलर ले लूं कि इसको बेस लोगे तो सामने वाले से जो इस पे परपेंडिकुलर आएगा आप उसको हाइट लोगे, और अगर आप इसको बेस लेते हो तो फिर इसको हाइट लोगे। तीनों में से किसी बेस हाइट को लेकर आप एरिया निकाल लो, एरिया सेम आएगा। तो अब मैं यहाँ क्या करने जा रही हूँ कि मैं ए डी को तो बेस ले रही हूँ, तो ये हो जाएगा one by two into A D, और ए डी पर ये ई एन परपेंडिकुलर है तो ये हो जाएगा into E N divided by, अब आ जाओ इस ब्लू वाले ट्रायंगल पर, दिख गया ये ट्रायंगल, दिख गया। बेस मैं बी डी ही लूँगी, क्यों? क्योंकि मुझे नीचे मेरे आंसर में डी बी चाहिए, तो मैं यहाँ लूँगी वन बाय टू, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, तो आधार मैंने ले लिया डी बी। अब डी बी पे ई से कोई परपेंडिकुलर नहीं डल रहा, तो इस डी बी को मैंने आगे बढ़ाया, तो ये ई एन रेखा इस डी बी पर भी परपेंडिकुलर है, क्योंकि कई बार हमारा ट्रायंगल जो है वो स्केलन हो जाता है। सुनो मेरी बात ध्यान से, ये ट्रायंगल है, थोड़ा ज़्यादा ही छोटा बन गया और मेरे पीछे हो गया ये, तो ये ट्रायंगल है आपका कोई, मान लो है, ये ट्रायंगल है पी क्यू आर। अब क्यू से अगर मैं इस पर परपेंडिकुलर डालूंगी तो वो ऐसे डलेगा जो कि इस भुजा को आगे बढ़ाकर आएगा। वो है तो पी आर पे ही परपेंडिकुलर ना, है तो पी आर पे ही परपेंडिकुलर ना, ये क्यू एम, अगर मैं इसका नाम क्यू एम रख देती हूँ तो ये जो क्यू एम है ये इस पी आर पे ही तो परपेंडिकुलर, तो ऐसे ही यहाँ बी डी को आगे बढ़ाया, फिर देख लो एक बार रेड कलर से बी डी को आगे बढ़ाया तो ई एन इसके ऊपर क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो ये हम लेंगे यहाँ पर, और इस एक्स्ट्रा ट्रायंगल को अब मैं यहाँ से इरेज करूँगी, तो ये हो जाएगा डी बी गुणा ई एन। और अब आप देखो वन बाय टू से one by two cancel, E N से ई एन कैंसिल, और मेरे पास क्या, इसको मुझे फ्रेम में रखना पड़ेगा, मेरे पास क्या बच जाएगा कि क्षेत्रफल त्रिभुज A D E, area of triangle A D E by area of triangle B D E, क्या बच जाएगा, ऊपर ए डी और नीचे डी बी, ऊपर ए डी और नीचे डी बी बच जाएगा। ये हो गई इक्वेशन नंबर वन और हमारे प्रूव करने का लेफ्ट पार्ट। ऐसे ही हम इसका राइट पार्ट लेंगे। वो राइट पार्ट मैं इस तरफ बता देती हूँ क्योंकि मैं इसको फ्रेम में ही रखना चाहती हूँ ट्राइंगल को। अब मेरी बात सुनना, प्रूव क्या करना है पहले उस पर नज़र डालो। राइट साइड में है बच्चे मेरा ए ई बाई ई सी, तो ए ई ये रहा, ई सी ये रहा। तो हम ए ई के लिए भी अब मैं वही वाला ट्राइंगल लूँगी, ऊपर वाला ए ई डी। सुन रहे हो मेरी बात को? तो ये हो जाएगा क्षेत्रफल त्रिभुज ए ई डी या ए डी ई भी लिख सकते हो आप इसको, क्षेत्रफल त्रिभुज ए डी ई बटे में अब मुझे चाहिए ई सी, ठीक है। और ई सी के लिए आ, कलर चेंज करूं क्या, वाइट ले लेती हूँ। तो ई सी के लिए आप लोगे ट्राइंगल ई सी डी, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा क्षेत्रफल त्रिभुज ई सी डी। और ये कैसे लेंगे अब देखो ध्यान से भाई, ये तो ए ई तो आधार हो जाएगा, ए ई को तो मैं बेस लूँगी, तो one by two into A E और ए ई पर परपेंडिकुलर आ जाएगा ये डी एम। अब पता है क्या है आंसर में ना, मुझे नीचे ई सी तो आना ही आना है, वन बाय टू ई सी आधार हो गया ई सी, और आंख बंद करके डी एम लगा दो। क्यों? क्योंकि जब मैं इस ई सी को आगे बढ़ाऊंगी तो ये डी एम इस पर परपेंडिकुलर आएगा, और ना भी याद रहे तो लिख दो, क्योंकि वन बाय टू से वन बाय टू कैंसिल होगा, डी एम से डी एम, और मेरा ultimately A E by E C आ जाएगा, और ये मेरी इक्वेशन नंबर टू बन जाएगी। क्लियर है? अब इन दोनों को मैं एक छोटा सा थोड़ा छोटा कर रही हूँ ताकि आपको एक ही फ्रेम में ये दोनों दिखाई दे जाए। अब एक्चुअल में मुझे करना क्या है, मुझे A D by D B और ए ई बाई ई सी को इक्वल प्रूव करना है, ये देख लो, ठीक है। तो इनकी जब मैं लेफ्ट साइड को देखती हूँ, बहुत ध्यान से देखना, तो यहाँ है क्षेत्रफल ए डी ई, क्षेत्रफल बी डी ई, यहाँ है क्षेत्रफल ए डी ई, क्षेत्रफल ई सी डी, यानी दोनों का ऊपर वाला भाग तो बराबर है। आ रही मेरी बात समझ में? अगर मैं इस रिजल्ट नंबर दो को, अगर मैं इस रिजल्ट नंबर दो को यहाँ इसके नीचे ही लिखूं तो आप देखो ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है ट्राइंगल ए डी ई का क्षेत्रफल, ट्राइंगल ए डी ई का क्षेत्रफल बटे ट्राइंगल सी डी ई का क्षेत्रफल, और वो आ रहा है आपका ए ई बटे ई सी नंबर दो। अब जब इन दोनों को हम कंपेयर करते हैं तो ऊपर वाला पार्ट दोनों का इक्वल है, लेकिन नीचे वाला अलग अलग है। अगर नीचे वाला और बराबर आ जाए तो लेफ्ट साइड बराबर हो जाएगी, जब लेफ्ट साइड बराबर हो जाएगी तो दोनों की राइट साइड भी बराबर हो जाएगी। अब जरा ध्यान से देखो इस डायाग्राम में, थोड़ा सा बड़ा करके अगर मैं आपको दिखाऊं तो इस डायाग्राम को अब देखो, ये जो ब्लू वाला ट्रायंगल है, ये जो ब्लू वाला ट्रायंगल है डी ई सी, और ये जो वाइट वाला ट्रायंगल है डी, ब्लू वाला है डी ई बी, ब्लू वाला है डी ई बी और ये वाला है ट्रायंगल डी ई सी, दोनों एक ही आधार डी ई पर बने हैं और दोनों डी ई और बी सी दो पैरेलल लाइंस के बीच में है। दोनों का आधार, दोनों का आधार डी ई है, दोनों का आधार डी ई है, वह दोनों दो समांतर रेखाओं, दो समांतर रेखाओं डी ई व बी सी के बीच में स्थित है, बीच में स्थित है। इसका मतलब इन दोनों का एरिया क्या हो जाएगा? आ, आप इसको कैसे लिखोगे? आप लिखोगे कि भाई इंग्लिश वाले, इंग्लिश मीडियम वाले जो बच्चे हैं, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे कैसे लिखेंगे? Triangle D E B and triangle D E C are on the same base D E and lying between two parallel lines D E and B C, है ना। तो इन दोनों का एरिया इक्वल हो गया। इन दोनों का एरिया इक्वल हो गया का मतलब नीचे वाला एरिया तो दोनों का इक्वल हो गया। नीचे वाला भाई देख लो ना, डी ई सी कह लो या डी सी डी ई कह लो और बी डी ई कह लो या डी ई बी कह लो, एक ही बात है। तो ये एरिया भी बराबर आ गया। अब ऊपर वाला पहले से बराबर था, नीचे वाला बराबर आ गया, तो दोनों की लेफ्ट साइड बराबर आ गई। इसका मतलब दोनों की राइट साइड भी बराबर है और राइट साइड बराबर है, तो A D by D B is equal to A E by E C आ गया। और यही वो रिजल्ट है जो हमने प्रूव करना था। तो बेसिकली तो इसमें ऐसा कुछ है नहीं, बहुत मुश्किल चीज़ तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आपको इसको करने के लिए एग्जाम में प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो ये था बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। और भी डिटेल देखनी है तो आप samplepaper से भी इसका सॉल्यूशन देख सकते हो। बार बार रिपीट होते हैं हमारे क्वेश्चन। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर। इसमें भी हमें इंटरनल चॉइस दी गई है, तो इसका पहला पार्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का। ये देखिए, एक तंबू एक बेलन के आकार का है जिसके ऊपर एक शंक्वाकार शीर्ष है। एक तंबू है, एक टेंट हाउस है जो कि नीचे से तो सिलेंड्रिकल है, ठीक है, और उसके ऊपर एक कोनिकल शेप है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी साथ साथ सुन लें इस बात को कि एक तंबू है जो नीचे से सिलेंड्रिकल है, ऊपर से कोनिकल है। यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास दो पॉइंट एक और चार हैं, if the height and diameter of cylindrical part are, मैं अब साथ साथ इनको लिख रही हूँ, हाइट ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट कितनी है, 2.1 मीटर है और डायामीटर 4 है, ध्यान दे लो डायामीटर 4 है तो रेडियस कितना हो जाएगा 2 मीटर, यानी त्रिज्या 2 हो जाएगी। चलें आगे, और शंकु की तिर्यक ऊंचाई 2.8 मीटर है and the slant height of the top is 2.8 metre. ये जो स्लैंट हाइट है ये आपकी 2.8 मीटर है। सारी चीज़ें हमने लिख दी हैं। आ, मैं एक बार इनको नोटेशन भी दे देती हूँ कि आर आपका 2 मीटर है, चाहे आप सिलेंड्रिकल बात की पार्ट की बात करो या कोनिकल की, और जो हाइट है आपकी वो सिलेंड्रिकल उसकी बेलनाकार की या सिलेंड्रिकल की 2.1 मीटर है, और हमारी जो स्लैंट हाइट है एल है वो अपनी 2.8 मीटर है। सारी चीज़ें आ गई हमारे पास। अब हमें तंबू को बनाने के लिए उपयोग किए गए कैनवस का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और कैनवस की लागत 500 रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से ज्ञात करनी है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। कैनवस बनाने के लिए नीचे कैनवस नहीं लग रहा, उसने पहले ही बोल दिया कि आधार पे कैनवस नहीं लग रहा, तो ये सिलेंड्रिकल पार्ट के चारों तरफ भैया यहाँ लगेगा कैनवस और यहाँ लगेगा कैनवस। तो कैनवस का जो कर्व्ड सरफेस एरिया है, कैनवास का क्षेत्रफल बहुत आसान है। और इस तरह के क्वेश्चन के लिए मैं बच्चों को बोलती हूँ कि पूरे का पूरा क्वेश्चन एक ही बार में करना है, अलग-अलग पार्ट में नहीं करना है कि पहले आप नीचे वाले का निकालो फिर आप ऊपर वाले का एरिया निकालो फिर दोनों को ऐड करो, नहीं। कैनवस का क्षेत्रफल कह लो या इंग्लिश में कह लो एरिया ऑफ कैनवस, तो वो क्या हो जाएगा, सिलेंड्रिकल पार्ट का एरिया जो कि है दो pi R H, conical part का एरिया जो कि हमारा होता है पाई आर एल, और सब चीज़ें हमारे पास हैं, दोनों में से पाई आर को कॉमन ले लो तो ये हो गया टू एच प्लस एल। अब वैल्यू पुट कर दो, इसको मैं इधर ले लेती हूँ, यहाँ पे ले लेती हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चे twenty two by seven, radius है टू, टू एच। अब ध्यान देना एच कितना है, 2.1 है, 2.1 का मतलब 21/10 है। मैं बार बार बच्चों को बोलती हूँ कि डेसिमल में कम करना, डेसिमल में कम करना, उसको फ्रैक्शन में बदल लो। तो टू एच जब तुम करोगे यानी इसका डबल करोगे तो वो 42/10 आ जाएगा, इक्कीस दूनी बयालीस। और एल, एल अपनी 2.8 है तो ये 28/10 आ जाएगी। बहुत आसान हो गया है अब ये क्वेश्चन, ये हो गया है 44/7 और अंदर 10 एलसीएम आएगा तो 42 और 28 कितना होता है, साठ नहीं सत्तर होता है, चार और दो छः और एक सात, हाँ जी सत्तर होता है। तो जीरो से जीरो कट गई, सात से सात कट गया और 44 मीटर। देखो कितनी आसान हो गई कैलकुलेशन। अगर आप इसको अलग-अलग करते तो आपको डेसिमल में बदलना पड़ता आ, या जो भी होता तो आपका आंसर इतना जल्दी नहीं आता। अब एक ही मिनट में आंसर आ गया, तो इतना तो हमारा टोटल एरिया हो गया 44 मीटर स्क्वायर। और अब ये कह रहा है कि अगर एक स्क्वायर मीटर पर 500 रुपये का खर्चा आ रहा है तो पूरे कैनवस का खर्चा निकालो। तो इसको उठा के क्या कर दो, जो कैनवस का जो खर्चा है, जो लागत है कैनवस की, वो कितनी हो जाएगी, 44 मल्टीप्लाई बाय 500, 0 0 पाँच चौके बीस और दो बाईस, बाईस हज़ार रुपये उसको बनाने का खर्चा है। तो ये बिल्कुल आसान, देखो कितनी छोटी सी जगह में मैंने ये क्वेश्चन आपको करवा दिया है। अब इसी की जो हमें इंटरनल चॉइस दी गई है उसको देखेंगे और अब मैं स्क्रीन को यहाँ क्लियर कर देती हूँ और इंटरनल चॉइस देखते हैं। एक गोलाकार कांच के बर्तन की बेलनाकार गर्दन 8 सेंटीमीटर लंबी और व्यास 2 सेंटीमीटर है। गोलाकार यानी spherical, spherical glass vessel has a cylindrical neck 8 centimetre long, 2 centimetre in diameter. आपके साइंस लैब में इस तरह की इक्विपमेंट ज़रूर मिल जाएगा आपको, परख नली वगैरह टाइप में। अब हमें तो कई दिन हो गए हैं भाई साइंस पढ़े हुए। नीचे तो एक गेंद की शेप है और उसका जो अपर पार्ट है वो अपना सिलेंड्रिकल है। क्लियर है? इस तरह से आपके पास एक बर्तन है। Got it? अब इसके क्या-क्या पार्ट्स आपको गिवन है। बेलनाकार गर्दन 8 सेंटीमीटर लंबी है, तो यानी कि ये जो हाइट है ये तो आपकी 8 सेंटीमीटर है, तो इसको एच लिख लो। क्लियर है? और व्यास 2 सेंटीमीटर है, 8 सेंटीमीटर लॉन्ग है, डायामीटर 2 सेंटीमीटर है। तो जब ये डायामीटर इसका 2 सेंटीमीटर है तो रेडियस कितना हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर। रेडियस कितना हो जाएगा, मैं थोड़ा शॉर्टकट ले रही हूँ, इतना तो अब आप भी कर सकते हो। और आगे बढ़ो, गोलाकार भाग का व्यास 8.5 है, तो गोलाकार भाग का जो व्यास 8.5 है तो उसके रेडियस को मैं कैपिटल आर ले लेती हूँ, इसके रेडियस को मैं कैपिटल आर ले लेती हूँ, तो वो 8.5 का हाफ हो जाएगा, क्योंकि डायामीटर 8.5 है। देख लो, the diameter of spherical part is 8.5 centimetre. तो जब आपको डायामीटर पता है तो रेडियस आपका आधा हो जाएगा, आधा हो जाएगा तो ये 85 बाय 20 सेंटीमीटर आ जाएगा। तीनों डायमेंशन आ गई मेरे पास। अब कह क्या रहा है, इसमें रखे पानी की मात्रा को मापने पर एक बच्चे को उसकी मात्रा 345 सेंटीमीटर क्यूब मिलती है। उपरोक्त की माप करते हुए जांचें कि क्या वह सही है और पाई ये लेना है। A child find that its volume is 345 centimetre cube. आपने चेक करना है कि वो चाइल्ड का जो अजम्पशन, जो कैलकुलेशन है वो राइट है या रॉन्ग है। मीन्स हमने इस बर्तन की वॉल्यूम निकालनी है, वो 345 आ रही है तो ठीक है, नहीं आ रही है तो इसका मतलब वो बच्चा रॉन्ग है। भाई 345 सेंटीमीटर क्यूब आ रही है और पाई की वैल्यू 3.14 हमने लेके इसको सॉल्व करना है। तो चलिए जल्दी से हम इसका वॉल्यूम निकाल देते हैं। वॉल्यूम कह लो या आयतन कह लो, हाँ नीचे ले लेती हूँ बल्कि मैं ना।
आयतन ले लेते हैं। आयतन बोलो, इंग्लिश में बोलते हैं वॉल्यूम। तो कितना पानी आएगा इसके अंदर, जितना सिलेंडर में आता है प्लस जितना स्फीयर में आता है। तो आप यहाँ लिखोगे volume of sphere plus volume of cylinder. Hindi में बता रही हूँ, गोले का आयतन जमा में बेलन का आयतन, दोनों का फॉर्मूला लिख दो। स्फीयर का आयतन होता है four by three pi R cube, मैंने स्फीयर का रेडियस कैपिटल आर में लिया है, और सिलेंडर की वॉल्यूम होती है पाई आर स्क्वेयर एच। दोनों में से पाई को कॉमन ले लो तो ये हो गया four by three R cube और प्लस आर स्क्वेयर एच। इन सब की वैल्यूज यहाँ पहले पुट कर लो। तो पाई की वैल्यू उसने पहले बोला थ्री पॉइंट वन फोर लेनी है, तो ये तो हो गया तीन सौ चौदह बटे सौ, चार बटे तीन। अब ये बहुत लंबा पड़ेगा आर क्यूब, इसको छोटा कर लो, पाँच एकम पाँच, पाँच सात पैंतीस, सत्रह बटे चार सेंटीमीटर। तो ये यहाँ पर सत्रह बटे चार का क्यूब आएगा। ये कैलकुलेशन लंबी जाएगी। आर स्क्वेयर, ये आर वन है तो वन का स्क्वेयर वन इंटू में एट आ जाएगा। बस अब आपको ना ये कैलकुलेशन करनी है जो कि बहुत ज़्यादा लंबी होने वाली है, तो इस कैलकुलेशन को अभी हम देखते हैं। यहाँ से थोड़ा सा मैं और लेफ्ट से शुरू करती हूँ। Three hundred fourteen by hundred bracket में आ जाएगा चार बटे तीन, सत्रह सत्रह और सत्रह, सत्रह को तीन बार करेंगे तो सत्रह का जो स्क्वायर होता है वो एक सौ नवासी, दो सौ नवासी होता है, सत्रह सात एक सौ उन्नीस, हाँ जी दो सौ नवासी होता है, और उसको करेंगे सत्रह से गुना। तो जल्दी से हम कर लेते हैं, सात तीन तिरसठ, छः सात आठ छप्पन और छः बासठ, छः सात दूनी चौदह और छः बीस, ठीक है, सात तीन तिरसठ, छः सात आठ छप्पन और छः बासठ, सात दूनी चौदह और छः बीस, और बच्चे ये आ गया दो सौ नवासी, तीन नौ और दो ग्यारह, आठ और एक नौ और चार, उनचास सौ तेरह। तो ये आ गया चार हज़ार नौ सौ तेरह बटे चौंसठ, चार का क्यूब करोगे तो चौंसठ आएगा और यहाँ आ जाएगा आठ बटे एक। अब नौ चार तेरह और एक चौदह, अब मेरी बात सुनो, इनको जोड़ के देख लो, नौ चार तेरह और एक चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह, तो भैया तीन पे तो डिवाइड हो नहीं रहा, तो चार से ये कटकर आ जाएगा सोलह, तो बाहर तो आएगा three hundred fourteen by hundred, अंदर आ जाएगा चार हज़ार नौ सौ तेरह बटे सोलह तीय अड़तालीस और प्लस आठ बटे एक। क्लियर है? अब इसको फिर करो, बहुत लंबी कैलकुलेशन है ये। तो ये आएगा तीन सौ चौदह बटे सौ, अड़तालीस लघुत्तम ले लिया, चार हज़ार नौ सौ तेरह, आठ से करो आठ आठ चौंसठ, छः आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस, ठीक है। इसको सॉल्व करो, तीन सौ चौदह बटे सौ गुणा चार और तीन सात, आठ और एक नौ, नौ और तीन बारह, चार और एक पाँच और बटे में अड़तालीस। अब जो कटता है उसको काट दो भाई, दो एकम दो, दो पाँच दस, दो सात चौदह, दो दूनी चार, दो चौके आठ, पाँच और दो सात, नौ, नौ सात सोलह और सात। अब ये बिल्कुल भी कैंसिल नहीं होगा, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आंसर लिखते हैं और मैंने मल्टीप्लाई कर रखा है तो मैं आपको बताती हूँ क्या आएगा। तो ये कैलकुलेशन बेटा आपकी आ रही है आठ लाख इकतीस हज़ार छः सौ उनतीस और बटे में चौबीस सौ।
और जब मैं इसको डिवाइड करूंगी तो जो आपका आंसर आएगा वो 346.51 आएगा, जो कि 345 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर नहीं है। इसका मतलब उस बच्चे ने जो कैलकुलेशन की थी वो रॉन्ग थी, हमारी जो एक्चुअल वॉल्यूम है वो ये आ रही है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि पेपर का पैटर्न जब आप देखते हो तो आपको इंटरनल चॉइस वाले में एक क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल मिल रहा है तो एक आसान मिल रहा है। इससे पहले जो हमने पृष्ठ क्षेत्रफल का क्वेश्चन किया है वो बहुत ही आसान था। तो मैं होप इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, कैलकुलेशन ही बहुत ज़्यादा अपनी जो है वो लंबी आ रही थी। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि है क्वेश्चन नंबर 35। नेक्स्ट पेज पर ले चलूंगी मैं अभी इसके लिए कि नीचे दिया गया बंटन कक्षा के 30 छात्रों का भार बताता है, तो आपने उनका माध्यक बताना है। तो ये आपको बहुत आसान मिलेगा। आ, ये देख लीजिए, थोड़ा सा और जूम कर देती हूँ मैं। Find the median, find the median. तो पहले डाटा को यहाँ नोट कर लेते हैं और फिर मीडियन ले लेंगे। तो यहाँ तो भार हो गया बच्चों का, वेट हो गया 40 to 45, 45 to 50, 50 to 55, 55 to 60, 60 to, बहुत आसान है ये टॉपिक आपके सारे, अगर कॉन्टीन्यूस दे रखा है तो बहुत ही आसान है। ठीक है, और बच्चे ये आ जाएगी आपकी फ्रीक्वेंसी 2 3 8 6 6 3 और 2। अब आपने निकालना है माध्यक मीडियन। मीडियन के लिए हम निकालते हैं, हिंदी में कहूँ तो संचयी बारंबारता और इंग्लिश में बोलें तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, और सॉल्व करते टाइम भी हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को ही यूज़ करते हैं। तो इन, इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले टू, टू में थ्री ऐड करेंगे फाइव, फाइव में एट ऐड करेंगे तो थर्टीन, थर्टीन प्लस सिक्स नाइनटीन, उन्नीस और छः पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस और दो तीस। एन आपका इधर ही करा देती हूँ बल्कि राइट साइड में, एन आपका तीस है। फिर आप निकालते हो एन बाई टू जो कि थर्टी बाई टू यानी फिफ्टीन हो जाता है। अब आपने क्या करना होता है कि इस क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में इस फिफ्टीन से बड़ी फ्रीक्वेंसी आपने देखनी है, तो फिफ्टीन से बड़ी फ्रीक्वेंसी है नाइनटीन, तो नाइनटीन के सामने वाली जो क्लास है वो हमारी मीडियन क्लास हो जाएगी। तो आप यहाँ लिखोगे कि क्योंकि इसको तो आपने ऐसे ना सर्कल कर ही देना है, क्योंकि पंद्रह से बड़ी संचयी बारंबारता या पंद्रह से बड़ी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है, उन्नीस है, इसलिए माध्यक वर्ग कितना हो जाएगा, पचपन से लेकर साठ तक, यानी हमारा जो आंसर है वो पचपन और साठ के बीच में आएगा। अब आपको दो वैल्यूज नोट कर लेनी है, इसके सामने वाले को तो एफ लेना है और इसके ऊपर वाले को सी एफ, तो वो भी नोट कर दो। एफ कितना है, सिक्स है, सी एफ कितना है, थर्टीन है, एन बाई टू आपका आ चुका है। एक लोअर लिमिट लेते हैं जो कि इसकी लोअर लिमिट होती है। और अब आपने कुछ नहीं करना, बस मीडियन का फॉर्मूला रखो, हिंदी में लिख दो माध्यक, इंग्लिश में लिख दो मीडियन। फॉर्मूला क्या होता है, L plus N by two minus C F by F और मल्टीप्लाइड बाय एच। सारी वैल्यूज़ आपके पास हैं, इनको पुट करो और सॉल्व करो। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। 55 प्लस एन बाई टू है पंद्रह, सी एफ कितना है तेरह, एफ आपके सामने कितना है छः, और एच नहीं बताया मैंने आपको, एच क्लास इंटरवल का डिफरेंस होता है जो कि कितना आ रहा है, पाँच आ रहा है। तो इसको सॉल्व कर दो, पचपन प्लस दो बटे छः गुणा पाँच, तो ये हो जाएगा दो पाँच दस, या ऐसे कर दो एक बटा तीन आ जाएगा। तो ये बन गया पचपन जमा पाँच बटे तीन। मैं कहूँगी आप इस पाँच बटा तीन को डिवाइड कर लो, फाइव वन जा फाइव, पाँच में से तीन गए दो, फाइव सिक्स जा एटीन, और फिफ्टी फाइव में वन पॉइंट सिक्स बार को जब ऐड करोगे तो ये फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स बार आपका क्या आ जाएगा, मीडियन आ जाएगा। तो ये आपका था सेक्शन नंबर डी का लास्ट क्वेश्चन जो कि बेहद आसान था। मैं होप करती हूँ आपको ये समझ आया होगा। सेक्शन नंबर ई को मैं नेक्स्ट लेक्चर में लूँगी। कोई भी डाउट है, क्वेरी है तो आपने मुझे ज़रूर बताना है, और लेक्चर पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर भी करना है। Thank you.